Microsoft Excel एक ऐसा टूल जिसे हर कोई यूज़ कर रहा है, भले आप एक दुकानदार हो, आप अकाउंटेंट हो, आप एक टीचर हो, स्टूडेंट हो या सिंपली आप एक एंटरप्रेन्योर हो, हर कोई Microsoft Excel टूल का यूज़ कर सकता है अपनी प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज़ करने के लिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुमित और अब आप स्टार्ट कर चुके हैं देखना Microsoft Excel के ऊपर ये सीरीज़, और ये सीरीज़ टोटल आपका 50 डेज़ की होने वाली है, जहाँ पे हम बिगिनर से लेकर एडवांस तक Microsoft Excel के जितने भी हमारे टॉपिक्स हैं उन सभी को हम समझेंगे। और ये हमारी पहली वीडियो है इस वीडियो सीरीज़ की। तो यहाँ पे हम देखने वाले हैं थोड़ा सा हिस्ट्री आपका Microsoft Excel की और क्या-क्या बेनिफिट्स हैं और कौन-कौन इसे यूज़ करता है। तो सबसे पहले Microsoft Excel जो है ये एक स्प्रेडशीट प्रोग्राम है जिसको, जिसके अंदर हम सिंपली डेटा को टेबुलर फॉर्म में ऑर्गेनाइज करते हैं ताकि ज़रूरत पड़ने पर हम उसको कन्वर्ट कर सकें ग्राफ्स के अंदर, आपका बार्स के अंदर, चार्ट्स के अंदर, ताकि हमारा डेटा विजुअलाइजेशन काफ़ी आसान हो जाए। और दुनिया के अंदर आपका हर आठवां इंसान जो है वो Microsoft Excel को यूज़ करता है, क्योंकि अभी तक आपके Microsoft Excel के टोटल 1 बिलियन से भी ज़्यादा यूज़र्स हैं। और ये सब पॉसिबल हो पाया केवल एक इंसान की वजह से, जिनका नाम है बिल गेट्स। और बिल गेट्स की जो ऑर्गेनाइजेशन है या सिंपली कंपनी है माइक्रोसॉफ्ट, उसी का एक प्रोडक्ट है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस। और माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस जो सॉफ्टवेयर है या सेट ऑफ सॉफ्टवेयर है, जिसको हम सॉफ्टवेयर पैकेज भी कहते हैं, एक आपका सॉफ्टवेयर का हिस्सा है Microsoft Excel. इसके अंदर और भी आपके सॉफ्टवेयर्स हैं, जैसे कि आपका प्रेजेंटेशंस अगर आपने बनानी है क्रिएटिव तो उसके लिए पावर पॉइंट है, आपने कोई डॉक्यूमेंट क्रिएट करना है तो उसके लिए वर्ड है। इस तरीके से और भी आपको सॉफ्टवेयर्स मिलते हैं माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के अंदर। अब देखिए आपके एप्लीकेशंस क्या है, यानी कि कौन-कौन सी जगह पे हम अप्लाई कर सकते हैं अपने एक्सेल की जो स्किल्स हैं उनको। तो इसका आप यूज़ कर सकते हैं डेटा एंट्री के अंदर, आप इसका यूज़ कर सकते हैं प्रोग्रामिंग में, अकाउंटिंग के ऊपर, सेल्स रिपोर्ट को आपका बनाने के लिए, आपका ऑफिस एडमिनिस्ट्रेशन में, और सबसे ऊपर आपका विजुअलाइजेशन करने के लिए, यानी कि अपने डेटा को अगर आपने विजुअलाइज करना है। इसके अलावा प्रोजेक्ट मैनेजमेंट हो, बिजनेस एनालिसिस हो, इन सभी में आपका Microsoft Excel जो है यूज़ होता है और हर कोई इसका यूज़ करता है। भले आप अकाउंटेंट हो, अगर आप एक शॉपकीपर हैं तब भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं, आप एक अकाउंटेंट हैं तब भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं। और थोड़ा सा अगर इसका हम टाइमलाइन यहाँ पे देखें, यानी कि कहाँ से इसकी शुरुआत हुई, तो सबसे पहले जो Microsoft Excel आया था ये आपका विंडोज़ के लिए नहीं आया था। आपका 1985 के अंदर सबसे पहले जो Microsoft Excel है इसका नाम था माइक्रोसॉफ्ट मल्टीप्लान और इसको लॉन्च किया गया था एप्पल मैकिंटॉश कंप्यूटर्स के लिए। एप्पल यानी कि जिसको एक राइवल कंपनी भी माना जाता है माइक्रोसॉफ्ट की, लेकिन पहला जो सॉफ्टवेयर था वो इन्होंने, इन्होंने जो बनाया था वो आपका एप्पल के जो मैकिंटॉश कंप्यूटर्स हैं इन्हीं के लिए डिज़ाइन किया गया था। देन 1987 के अंदर माइक्रोसॉफ्ट मल्टीप्लान को दोबारा इसका नाम जो है वो चेंज करके Microsoft Excel किया गया और इसमें कुछ और इम्प्रूवमेंट भी किए गए और साथ ही ये विंडो कॉम्पैटिबिलिटी को भी सपोर्ट करता था, यानी कि इसका अब हम यूज़ विंडोज़ के अंदर भी कर सकते थे। देन आपका नाइनटीन नाइन्टीज़ के अंदर यहाँ पे इंटीग्रेशन होता है विंडोज़ के साथ, यानी कि विंडोज़ के साथ आपको फ्री मिलता है Microsoft Excel और विंडोज़ के साथ ही इसको इंटीग्रेट किया जाता है। देन फाइव के अंदर एक्सएमएल भी सपोर्ट करने लग गया था Microsoft Excel जो है, जिससे कि डेटा को हम स्टोर एंड ट्रांसपोर्ट कर सकते थे। देन 2007 में मेजर चेंजेज आए, जो पुराने आपके मेन्यू बार्स हैं, टूल बार्स हैं, उनको रिप्लेस किया गया interactive menu bars and tool bars के साथ। देन आपका 2010 के अंदर एडवांस मॉडलिंग यहाँ पे स्टार्ट हुई एंड 2016 आते आते Microsoft Excel जो है उसमें रियल टाइम वर्क होता था, क्लाउड में यहाँ पे इसका स्टोरेज हम कर सकते थे। और इसी सीरीज़ को अगर हम आगे बढ़ाते हैं तो प्रेजेंटली अभी माइक्रोसॉफ्ट जो है इसका लेटेस्ट है 2024, लेकिन आने वाले टाइम पे आप देखेंगे कि कम्प्लीटली इंटीग्रेशन हो जाएगा एआई का Microsoft Excel के साथ। तो आई होप आपको एक समझ में आ गया होगा Microsoft Excel का आपका एक हिस्ट्री क्या है, इसके बेनिफिट्स क्या हैं, कौन-कौन इसे यूज़ कर सकता है। तो इसी के साथ हमारी ये वीडियो भी खत्म होती है, वीडियो नंबर वन। तो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में डे टू, जहाँ पे हम देखेंगे अपनी स्क्रीन को, यानी कि माइक्रोसॉफ्ट जो एक्सेल है इसको हम ओपन कैसे कर सकते हैं और इसकी स्क्रीन को हम समझेंगे। Day two and video number two.